हाय फ्रेंड, सौम्या किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बता रही हूँ कच्चे केले के पराठे। ये इतने स्वादिष्ट लगते हैं कि आप आलू खाना ही भूल जाएंगे। आलू की अपेक्षा आप कच्चे केले के पराठे बनाएं, बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। और उसके साथ अगर टमाटर की चटनी हो तो स्वाद दो गुना बढ़ जाता है। तो बनाएं कच्चे केले के पराठे। सबसे पहले हमें चाहिए कच्चे केले। ये हमने आठ नौ कच्चे केले ले लिए हैं। इन कच्चे केलों को अलग कर लेते हैं, अलग-अलग भाग में निकाल लेते हैं और इसकी डंडियाँ हम अलग नहीं करेंगे, इनको उबलने के लिए रख देंगे। ये कच्चे केले मैं फ्राई पैन में रख रही हूँ। ये सारे कच्चे केले डाल दे रही हूँ इसमें। और अब इसमें पानी इतना रखेंगे कि पानी ऊपर तक रहे केलों के। अब हम फ्राई पैन का ढक्कन लगा देते हैं। ये फ्राई पैन हमने रख दिया है केले उबलने के लिए गैस पर, और इसकी दो सीटी ले लेंगे। कुकर की दो सीटी लें, इससे ज़्यादा सीटी ना लें। ठंडा होने पे चेक कर लें। चेक कर ले रहे हैं। ये देखिए कुकर खुल गया है हमारा। केले निकाल लेते हैं अब इसके एक बर्तन में। ये पूरे केले निकाल ले रही हूँ, अभी गर्म है ये। इनको निकाल के रख लेते हैं पहले केलों को। पाँच एक मिनट ठंडा होने दें या ठंडा पानी डाल के निकाल लें, जल्दी ठंडे हो जाएंगे। फिर इनके छिलके निकाल लेंगे हम। ये देखिए ये थोड़े ठंडे हो गए हैं, अब इनके छिलके निकाल लेते हैं हम। फटाफट निकल जाएंगे आराम से, बहुत जल्दी और बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। ये देखिए आप, ये निकल गए हैं ना छिलके, ये सारे केलों के छिलके निकाल लिए। अब इनको हम अच्छे से मैश कर लेते हैं। इस तरीके से दबा के मैश कर लें आप, वो चम्मच से पोंछ लें। कच्चे केले हमारे मैश हो गए हैं। वन टेबल स्पून जीरा डाल देते हैं इसमें। वन टेबल स्पून धना डाल देते हैं, पिसे हुए धना डाल रही हूँ मैं। हाफ टेबल स्पून हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। डाल देते हैं हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून डाल देते हैं, कलर टेक्सचर अच्छा आएगा। वन टेबल स्पून लाल मिर्च डाल देते हैं। वन टेबल स्पून इसमें सौंफ डाल देंगे। सौंफ का स्वाद बहुत बढ़िया लगता है। अब इसमें हाफ टेबल स्पून गरम मसाला डाल देते हैं। ये गरम मसाला डाल दिया है। हरा धनिया डाल देते हैं बारीक, ये बारीक हरा धनिया डाल दिया है हमने। अब इसमें वन टेबल स्पून नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी मिला सकते हैं, कम या ज़्यादा। मिक्स कर लेते हैं, अच्छी तरीके से मिला लेंगे हम। अच्छी तरीके से मसाला मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैं मिक्स कर रही हूँ, गिठलियाँ सी ना रहे, अच्छे से मिला लें आप, अच्छे से मैश कर लें। ये देखिए प्रॉपर अच्छे से मैश कर लिया है हमने।
ये बढ़िया हो गया है ना। ये कच्चे केले का मसाला तैयार हो गया है और ये आटा हमने पहले से उसन के रखा था, इसकी लोई कर ले रहे हैं। आप जब भी पराठे बनाएं तो 10 मिनट पहले आटा उसन के रख लें, अच्छे से सेट हो जाता है आटा तो पराठे बढ़िया बनते हैं। दो चार लोई करके रख लेते हैं हम। पराठे की लोई मैं थोड़ी बड़ी सी बना रही हूँ, बड़े साइज की लोई बना लें थोड़ी। केले के पराठे हम जो भरते हैं ना उसमें आसानी होती है। थोड़ी बड़े पीस डाल देते हैं और हरी मिर्ची, हरा धनिया। आपको तीखा पसंद हो तो दो मिर्ची डालें, वरना एक मिर्ची डालें। ये डाल दे रही हूँ मैं। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक और जीरे डाल देंगे। हाफ टेबल स्पून जीरा डाल दिया है। हाफ टेबल स्पून नमक डाल देते हैं इसमें। ये छोटी वाली स्पून ली है, इससे हाफ टेबल स्पून नमक डाला है और हाफ टेबल स्पून जीरा। ढक्कन लगा के पीस लेंगे मिक्सी के जार में। मिक्सी के जार में पीस लें, उसके बाद चेक कर लें आप। ये देखिए बढ़िया पिस आ गई है ना हमारी चटनी। बारीक पसंद हो तो बारीक पीसे, नहीं तो हल्की मोटी दरदरी। एक कटोरी में खाली कर लेते हैं चटनी को हम, खाली कर लेते हैं। टमाटर की चटनी के साथ असल में पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। आप टमाटर की चटनी के साथ खाना चाहें तो ठीक है, नहीं तो टमाटर केचप के साथ भी खा सकते हैं। बढ़िया बनी है ना हमारी टमाटर चटनी। ये देखिए आप कितनी बढ़िया दिख रही है। और ये पराठे भी टमाटर की चटनी के साथ आप सर्व करें पराठे गर्मा गर्म, बहुत स्वादिष्ट लगेंगे। ऐसे ही बनाएं आप, बहुत पसंद आएंगे आपको।